7.1.3 यूरोप में कैथोलिक चर्च और धार्मिक सुधार जैसा कि हम जानते हैं इसाई धर्म की शुरुवाद पश्चिमेशिया के फिलिस्तिन प्रदेश्ट में पहली सदी से हुई थी तब यह रोमन सामराज्य का हिस्सा था तीसरी सदी तक यह नया धर्म रोमन सामराज्य में फैल गया और आठवी सदी तक पूरे यूरोप के लगभग सारे लोग इसे अपना चुके थे लगभग चोथी सदी से इसाई धर्म चर्च पर केंद्र था रोम में इस्ति चर्च का दावा था कि हर इसाई को अनिवार रूप से चर्च का सदस्य बनना होगा और धार्मिक विश्यों पर चर्च की ही बातों को स्विकार करना होगा इसे रोमन कैथोलिक चर्च, कैथोलिक यानि सारोभोमिक कहा जाता है चर्च का ढाचा मुहले यह गाउं से शुरू होकर छेत्री और विश्व इस्तर पर नियोजित था हर छेत्रे के लिए एक बिशप और उनसे उपर कार्डिनल नामक पादरी नियुक्त होते थे और सबसे उपर पोप जो चर्च के उच्चितम अधिकारी होते थे उस समय की राजन्यतिक विवस्था भी कुछ ऐसी थी कि राजाओं को पोप की धार्मिक सत्ता को स्विकार करना पड़ा एक तरह से राज्य और धर्मिक अधिकारी सयुक्त रूप से शार्षन चलाते थे ऐसे में धार्मिक विश्वासों की विविदता या धार्मिक सहिश्णुता या व्यक्ति द्वारा अपना धार्मिक रास्ता चुनने की अधिकार का सवाल ही नहीं था यह माना गया था कि एक अच्छे हिसाई का जीवन जीने और मुक्ति पाने के लिए पादरियों और उनके द्वारा संचालित कर्म कांडों की परमावशक्ता है धर्म का आधार ग्रंत बाइबल था जो लेटीन भाशा में था जिसे प्राया सामाने लोग नहीं समझते थे इस कारण धर्मिक की व्याक्या पर पादरियों का एकाधिकार स्थापित हुआ चर्च एक न्याले के रूप में भी काम करता था जिसके शिर्ष पर पोप होता था चर्च के पास अपार भुसमपति थी जिसे वा सामंती भुसवामी की तरह संचालित करता था इसके अलावा हर इसाई व्यक्ति से उसकी आय का दस्वा हिस्सा धार्मिक टेक्स के रूप में वसूला जाता था राज के सत्ता, धर्म, न्याय और अपार्धन पर नियंत्रन के कारण कैथोलिक चर्च का वर्चस्व था उसके विरुद्ध आवाज उठाना राजद्रोह के बराबर माना जाता था इन बातों का पादरियों पर भी असर पड़ा और मध्यकाल के अंत तक वे विशेश वैभो और विलास में जीने लगे रिनोसकाल में चर्च विशाल भवनों का निर्मान करवा रहा था और साथ में उनकी शानो शौकत बढ़ रही थी इस कारण बढ़ते खर्च को पूरा करने के लिए चर्च ने नए तरीके अपना है वर श्रद्धालों को माफी नामा छमा पत्र यह कहकर बेचने लगा कि अगर तुमने कोई पाप किया हो तो उसके लिए चर्च को एक राशी देकर माफी पा सकते हो पोप इस पैसे के बदले माफी नामा देंगे इश्वर के सामने जब पहुँचोगे तो इसे दिखा कर माफी पा सकते हो हमने पिछले अध्याय में पढ़ा था कि किस तरह एरासमस जैसे मानवादी बुद्धी जीवियों ने चर्च के कई सिध्धानतों वो व्यभार की आलोचना की थी इन्हें इसाई मानवादी कहते हैं वे चर्च के विरुद्ध किसी बगावत की बात नहीं कर रहे थे बलकि उसमें आंत्रिक सुधार की मांग कर रहे थे इसी दोर में चर्च विरुद्धी आंदोलन भी प्रबल हो रहे थे जिसमें गरीब तपके के लोग, किसान और कारिगर अधिक संख्या में शामिल हो रहे थे वे बाह कर्मकांड का विरुद्ध कर रहे थे और आंत्रिक आस्था और निष्ठा पर जोर देते थे इस बीच उत्री येउरोप में राष्टवात की धारा उभरने लगी थी इसी प्रिष्ट भूमी में मार्टिन लूथर ने क्याथोलिक चर्च के विरुद्ध आंदोलन शुरू किया